नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। हम सबको लगता है कि जब देश में सांप्रदायिक हिंसा बढ़ती है तो कारोबार का माहौल बिगड़ जाता है। बड़े-बड़े नामी गिरामी अखबारों में लिखने वाले भी यही लिखते हैं कि कारोबारियों पर इस पर असर पड़ेगा जब सांप्रदायिक हिंसा बहुत ज्यादा बढ़ती है तो। लेकिन क्या यह वाकई में यही बात है? इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार ऑनिंद्यो चक्रवर्ती। तो सर, आपसे पहला सवाल यही है कि कहा जाता है कि जब देश में सांप्रदायिक हिंसा बढ़ती है तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर ठेस पहुंचता है, कारोबारी और कॉर्पोरेट इसे पसंद नहीं करते हैं। क्या वह वाकई में यह बात सही है या कि केवल यह महज धारणा है?
अजय, आप देखिए कि हम जिसको कारोबारी कह रहे हैं, अगर वो कारोबारी छोटा खोमचा लगाने वाला जिसने स्टॉल लगाकर कहीं पे चाय वगैरह बेच रहा है या कहीं पे सब्जी बेच रहा है, उसकी बात करें, वो भी कारोबारी है, छोटा बिजनेस है, माइक्रो आप कह सकते हैं, माइक्रो एंटरप्रेन्योर है। हाँ, तो उनकी अगर बात करें, हाँ, उनको बहुत सा नुकसान होता है अगर सांप्रदायिकता हिंसा, सांप्रदायिक हिंसा होती है, या हम जानते हैं कहीं कहीं से, कई इलाकों से किसी संप्रदाय के लोगों को जो चीजें बेचते हैं उनको भगा दिया जाता है, ऐसे में उनको जरूर मुश्किल होता है। लेकिन जो बड़े कॉर्पोरेट है उनको मुझे नहीं लगता है कोई प्रॉब्लम होता है, क्योंकि आप देखिए किसी भी स्टेट में हम जानते हैं जहाँ पे हिस्ट्री है सांप्रदायिक हिंसा की, जहाँ पे हुई है, या वहाँ पर बहुत सारे कारोबार चलते हैं, वहाँ पे बहुत फैक्ट्रियां हैं, बहुत सारे बिजनेस वहीं पे बैठे हुए हैं, उनमें कोई फर्क नहीं पड़ता, वो नहीं निकलते हैं। इसका एक बड़ा कारण ये है अजय कि हम जब देखते हैं कि जब सांप्रदायिकता बढ़ती है तो लोग अब किस श्रेणी में है वो भूल जाते हैं, है ना। तब वो बोलते हैं कि हम, मैं मुसलमान हूं, चाहे सबसे अमीर मुसलमान हो या सबसे गरीब मुसलमान हो, हम सब मुसलमान हैं। मैं हिंदू हूं, सबसे अमीर हिंदू और सबसे गरीब हिंदू, हम सब एक हैं। तो कारोबारियों को डर सिर्फ एक ही लगता है कि कहीं पे जो काम करने वाले लोग हैं वो एकजुट ना हो जाए। और सांप्रदायिकता हर देश में हर जगह पे सिर्फ एक ही काम उसने किया है और वो ये है। और मैं सिर्फ Communalism नहीं बोल रहा हूं, मैं रेसिज्म बोल रहा हूं, मैं कोई फैशिस्ट आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूं, फांसीवादी आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूं। वहां पे भी जहां पर भी किसी को एक धर्म या जाति या किसी चीज पे या आ, किसी नेशनैलिटी के बेस पर इकट्ठा किया गया है, वहां पर जो काम करने वाले लोग हैं, श्रमजीवी लोग हैं, वो कभी इकट्ठा नहीं हुए। तो उससे कारोबारी को फायदा होता है, कोई नुकसान नहीं होता।
थोड़ा इसको और थोड़ा सा आप खोल के बताइए कि जैसे आप कह रहे हैं कि जो श्रम है वह बंट जाता है, तो क्या लेबर यूनियन इसी वजह से नहीं बन पा रहे हैं, या जो हम कहते हैं कि न्यूनतम मजदूरी को लेकर के कोई बहुत बड़ा आंदोलन नहीं हुआ, क्या इसी वजह से कि लोग एक दूसरे से पहचान के आधार पर भी घृणा करते हैं या नफरत करते हैं, अलगाव करते हैं, ये भी क्या कारण है क्या उसके लिए?
ये तो हमारे देश में बहुत शुरू से देखा जा रहा है, क्योंकि हम लेबर यूनियन, लेबर जब यूनियन भी थे तो आप देखेंगे कि जो हमारे देश में आज़ादी से पहले वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल नहीं, बंगाल में कुछ यूनियन में सांप्रदायिकता जब बढ़ी थी तब वो यूनियन टूट जाते थे। तो ऐसे इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन ये एक कारण है, एक बड़ा कारण जो लेबर यूनियन वीक होने का ये भी है कि आप देखेंगे कि ऑर्गेनाइज्ड लेबर फोर्स कम हो गया है हमारे देश में, है ना? फैक्ट्री मैन्युफैक्चरिंग बहुत कम हो गया, तो एक जगह पे आकर काम करना ये कम हो गया लोगों में। अगर जो श्रमजीवी है उसका काम है कि आप फो, सेल फ़ोन पर उसको फ़ोन करके बुलाते हैं कि भैया पंखा काम नहीं कर रहा है आ जाओ, या मेरे घर में जो नलका है उससे पानी लीक कर रहा है आ जाओ, या या बेड ठीक करना है कारपेंटर बुला लो, या किसी कॉन्ट्रैक्टर को बुला के आप बोलते हो पेंटिंग। तो कित श्रम जो करते हैं, जो वर्किंग क्लास है, वो कहीं पे इकट्ठा या एकजुट नहीं हो रहे हैं, तो उन उनके अंदर यूनियन करने का कोई चांस नहीं बनता है। लेकिन जहाँ पर है भी, चाहे हम देखें कि जब बॉम्बे, उस वक्त बॉम्बे था जो मुंबई में मिल स्ट्राइक हुआ था, बहुत लंबा चला था, और वो आप पिक्चरों में भी देख सकते हैं, उसका एल्बर्ट पिंटो का को गुस्सा क्यों आता है, एक बहुत फ़ेमस मूवी बना था, आपको आप लोग तब शायद पैदा नहीं हुए होंगे खैर, लेकिन बहुत फ़ेमस था, नसीरुद्दीन शाह थे, वो भी मुंबई मिल स्ट्राइक पर है। मुंबई मिल स्ट्राइक के आप कह सकते हैं कि समतल पर, प्लेटफॉर्म पर बना है कूली अमिताभ बच्चन का। मुंबई मिल स्ट्राइक की बात नहीं करती है वो, लेकिन आप अमिताभ बच्चन के कूली का अगर पोस्टर इंटरनेट पे जाकर देखेंगे तो आप देखेंगे वो जिसको हम बंगाली में कास्ते हाथुरी बोलते हैं या हैमर एंड सिकल लेके खड़े हुए हैं, लाल कूली का पोशाक पहने हुए, वो हम सब जानते हैं किस चीज का प्रतीक है। तो वो उस वक्त कमर्शियल सिनेमा भी एक जो सेंटिमेंट बना हुआ था मुंबई में, उसको एक्सप्लॉइट करने के लिए कमर्शियल सिनेमा भी उस पर कर रहा था, क्योंकि एकजुट थे। ये जो मिल बंद हो गए, बहुत सारे जो फैक्ट्रियाँ बंद हो गई, और आजकल आप बहुत जगह पे जाओगे तो कॉन्ट्रैक्ट लेबर होता है, हाँ, आधा कॉन्ट्रैक्ट लेबर पे चला जाता है, है ना।
हर रेलवे से लेके हर जगह पर।
एकजुट एकजुट होने का चांस बहुत कम हो जाता है। आप जो मैनेजरियल क्लास है उनको तो साइन ही करना पड़ता है शायद कि मैं कहीं पे लेबर यूनियन यूनियन में नहीं जाऊँगा। सांप्रदायिकता जितनी बढ़ती है उतना ज्यादा लेबर यूनियन के खिलाफ भी बहुत सारा वो होता है, प्रोपेगेंडा होता है, ठीक है। अब जानते हैं एक टाइम पे शिवसेना का काम, शिवसेना आगे ही आई थी यही स्ट्राइक तोड़ने के काम। हाँ आप एक चीज देखिए कि एक टाइम पे मुसोलिनी, जो कि फांसीवाद के एक तरह के आप कह सकते हैं फाउंडर हैं इटली में, मुसोलिनी खुद को सोशल साम्यवाद मतलब सोशलिस्ट मानते, ठीक है।
जनक, हाँ।
लेकिन उसके बाद जब वो पॉपुलर हो गए तब बड़े बड़े पूंजीपति जो हैं उन्होंने उनको अपने साइड पे कर लिया और उनका काम एक ही था, उनकी जो पार्टी थी काले शर्ट वाले लोग घूमते थे, उनका एक ही काम था, स्ट्राइक तोड़ना, लेबर यूनियन तोड़ना, लेबर यूनियन वालों को पीटना, मारना और कहना कि ये लोग हमारे खिलाफ। तो जहां पे भी एक तरीके का एक आइडियोलॉजी बनता है जो जो एक आपके एक एक तरीके से आपको बोला जाता है ये आपके आदिकाल का आइडियोलॉजी, ये आपका आदिकाल का आइडेंटिटी है, चाहे आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, इटालियन हैं, जो मतलब रोमन एम्पायर के उस टाइम से आ रहे हैं, या आप जर्मन बहुत, या आप श्वेत हैं अमेरिका में, ऐसे जो भी जिसको हम राइट विंग कहते हैं, दक्षिणपंथी आइडियोलॉजी कहते हैं, एक तरीके से कहा जाता है, बहुत लोग कहते हैं कि ये सब एक नहीं होते, इन सब में एक चीज जरूर रहता है और वो ये है कि ये लेबर यूनियन या लेबर के तौर पे इकट्ठा होना इसके खिलाफ होते हैं। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं, और ये शायद जर्मनी से है, एक एक नाटक है उस वक्त का जब फांसीवाद, जब नाजी आगे आ रहे थे, तो पिता सोशल डेमोक्रेटिक है, लेबर यूनियन का है, और बेटा नाजी पार्टी में है, ठीक है।
हम्म।
और बेटा बोल रहा है कि आजकल हम जो यंग लोग हैं, हम ये पैसे या करियर इसके पीछे नहीं भागते हम लोग, इसलिए लेबर यूनियन का हमारे लिए मतलब नहीं है। हम चाहते हैं कि एक हमारा जो स्पिरिचुअल यूनिटी है, हम सब जर्मन लोग, आर्यन लोगों की, उन सब उसके वही हम चाहते हैं। तो देखिए किस तरीके से कायदे से यूनियन जो कि इकोनॉमिक राइट्स मांगती है, उसको कहा जाता है कि ये तो तुच्छ चीज है, आपको आध्यात्मिक एक एक यूनिटी लानी चाहिए, चाहे वो आपके आपका धर्म हो, चाहे आपका कि आप आर्य है या आपका रंग हो, वो आपका होना चाहिए, ये कहा जाता है। तो हर जगह ऐसे आइडियोलॉजी जो हैं वो लेबर यूनियन तोड़ने का काम करते हैं, लेबर यूनियन को वीक करने का काम करते हैं, और इससे फायदा जो कॉर्पोरेट है उसी को होता है, कारोबारी को ही होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता।
कि आजकल के नौजवानों में जो पढ़े लिखे हैं और जो पढ़े लिखे नहीं भी हैं, उनमें सांप्रदायिक धारणाएं बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही हैं, तो क्या इसके पीछे कुछ आर्थिक वजहें भी हैं?
देखिए, इसका एक लोग कहेंगे कि आप बहुत सिंप्लीफाई कर रहे हैं, लेकिन और मैं इसको एक मूल कारण नहीं कह रहा हूँ, मैं एक कारण कह रहा हूँ।
हम्म।
आप देखिए कि जब से हमारे देश में जिसको हम इकोनॉमिक रिफॉर्म कहते हैं, जो कि 1980s के बीच में से शुरू हुआ था, और और उसमें क्या होता है, निजीकरण सबसे ज्यादा है कि सरकार हट जाए, सरकारी कंपनियाँ ना रहे, प्राइवेट जो है वो काम करे। दूसरा है लिबरलाइजेशन जिसको कहते हैं कि आप बिजनेस खोलना चाहते हैं आसानी से खोल सकते हैं। आप बहुत बड़े कंपनी, पहले बड़े बड़े कंपनियों को हर सेक्टर में ओपन नहीं था, आप किसी सेक्टर में बड़ी कंपनी है तो दूसरे में खोल नहीं सकते, लेकिन धीरे धीरे नाइनटी, मिड नाइनटीन एटी से ये सब खोल दिया गया, जिसके कारण हम जानते हैं आज बड़ी बड़ी कंपनियाँ, तीन चार बड़ी कंपनियाँ सब कुछ कंट्रोल करती है ना। और तीसरा है जिसको शायद भूमंडलीकरण कहा जाता है हिंदी में, ग्लोबलाइजेशन, है ना।
हम्म हम्म ग्लोबलाइजेशन। हम्म।
तो उसमें क्या है कि आप पहले जैसे था कि हम चाहते कि हमारे देश में टीवी बने या गाड़ी बने, इसलिए बाहर का आप अगर गाड़ी लाना चाहते हैं तो आपको 300% ड्यूटी देना पड़ेगा, हाँ? इसको प्रोटेक्शन कहा जाता है, टैरिफ प्रोटेक्शन, ताकि हमारे देश में इंपोर्ट ना करके देश में ही चीजें बने। और इसको माना गया ये बुरा है, खराब है, क्योंकि इससे इनएफिशिएंसी बढ़ती है, तो इंपोर्ट को अलाउ कर दिया गया, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को आसान कर दिया गया, और साथ में विदेशी पूंजी इसको भी इजीली आने दिया गया। तो ये जो सारा प्रोसेस है उसके साथ एक चीज हुआ कि सरकारी या ऑर्गेनाइज सेक्टर में नौकरियाँ कम होती रही, नौकरी जिस रेट से बढ़ना चाहिए था वो नहीं बढ़ा, और कहा गया कि नौकरी क्यों करते हो, खुद का खुद मालिक बनो, खुद सेल्फ एम्प्लॉयड बनो। और उसके बाद से एक सेल्फ एम्प्लॉयड का दौर चला है। और हम जानते हैं कि नौकरियाँ लोग ढूंढते हैं, एक पियन की नौकरी के लिए या रेलवे में छोटे मोटे काम के लिए पीएचडी वाले धक्का मुक्की करते हैं, है ना। तो लेकिन जब मिलता नहीं तो कुछ खुद का कारोबार करना पड़ता है। कहीं पे छोटा दुकान खोल लो, कहीं पे एक ढाबा खोल लो, या कहीं पे कुछ स्किल सीख लो, जैसे कारपेंट्री, इलेक्ट्रिसिटी। दो दिन पहले ही मेरे यहाँ पे एसी साफ करने लोग आए थे, तो मैं, उन्होंने बोला कि जो थे उन्होंने बोला मैं तो बाहर जाना चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पे नौकरी नहीं। वो ये नहीं कि यो, ये नहीं कह रहे थे कि मोदी जी ने कुछ गड़बड़ किया, उन्होंने बहुत अच्छा काम करते हैं मोदी जी, उन्होंने कहा योगी जी बहुत अच्छा काम करते हैं, यूपी से थे, लेकिन उन्होंने कहा था कि नौकरी नहीं है इसलिए मैं देश से बाहर जाना चाहता हूँ, ये तो मैं सीख रहा हूँ, ठीक है। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ी है, जिसको हम शायद स्वरोजगार कहते हैं हिंदी में। तो जैसे ये बड़ा है, एक चीज याद रखिएगा कि हमारे देश में आजादी के बाद से मुसलमानों को नौकरी मिलना बहुत मुश्किल हुआ है। तीन कारण है। एक, मुसलमान हमारे देश में सबसे गरीब रहे हैं, दलितों से भी गरीब।
हम्म।
ये हमारे जितने भी सरकारी कमीशन है वो सब इसको सच्चर कमेटी रिपोर्ट कहती है, मिश्रा कमेटी रिपोर्ट, और जो इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल लोकल सर्वेज हुए सब यही कहते हैं कि ये सबसे गरीब है मुसलमान।
सच्चर कमेटी की रिपोर्ट भी कहती है। हाँ। हम्म।
साथ में मुसलमानों को नौकरी, एजुकेशन लेवल कम था, इसलिए जहाँ पे एजुकेशन जरूरी थी वहां पे मुसलमान कम थे। और दूसरा है जिसको हम प्रेजुडिस कहते हैं, मुसलमान को नहीं रखेंगे नौकरी में। इस इन तीन कारणों से मुसलमान लोगों में सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ज्यादा बढ़ी है। आप अगर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का डिवीजन देखेंगे तो सारे कमेटी रिपोर्ट और सर्वे हमें कहते हैं कि मुसलमानों का प्रेजेंस सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में उनकी जो आबादी है उसके तुलना में ज्यादा है। ठीक है, एक उदाहरण के तौर पे कह रहा हूं कि हो सकता है कि जो सेल्फ एम्प्लॉयड है जितने हमारे देश में, अगर सौ लोग हैं उनमें से हो सकता है तीस तैंतीस परसेंट मुसलमान होंगे, जबकि मुसलमानों की आबादी वही सोलह सत्रह अठारह परसेंट के आसपास है, है ना, या उससे कम। मैं आ, आ, कम ज्यादा लोग कहते हैं कि बढ़ गया क्योंकि 2011 में लास्ट हमारा हुआ है, अभी चेंज हो गया। तो ये जो एक्सेस रिप्रेजेंटेशन है, क्योंकि बाहर काम नहीं मिलता, अब जब हिंदू सबसे ज्यादा इंटरमीडिएट कास्ट के लोग, जिसको हम कहते हैं, मैं बैकवर्ड कास्ट और दलित नहीं कह रहा हूं, सबसे ज्यादा इंटरमीडिएट कास्ट के लोग जब नौकरी ढूंढने जाते हैं या कहते हैं कि स्वरोजगार करेंगे, छोटा मोटा कोई कार, कारोबार करेंगे, मैं टायर बेचने का एक एजेंसी खोल लेता हूँ, हाँ, या मैकेनिक, कार मैकेनिक का काम कर, वहां पर या कहीं पे टेलरिंग का काम करेंगे या पेंट, हाँ, घर पेंट करने का काम करेंगे, तो आप देखेंगे कि वहां पे वो देखते हैं कि मुसलमानों के साथ कंपटीशन तो बहुत ज्यादा है, है ना। तो तब उनको लगता है अरे सारा काम तो इन लोगों ने ले रखा है, हमारे पास कुछ नहीं है। जब तक इन जब तक हमारे देश में ऐसा था कि लोग नौकरी ढूंढते थे, कारोबार नहीं, तब तक आप देखिए कि मुसलमान के साथ चाहे अपर कास्ट हिंदू या यंग हिंदू हो, उसका कोई कंपटीशन नहीं होता। आप देखेंगे बहुत जगह पे जहां पे सांप्रदायिक हिंसा हुई है वहां पे मुसलमानों में एक एफ्लुएंट सेक्शन भी है, कारोबारी सेक्शन भी है, उनके खिलाफ हुआ है। ठीक है, चाहे आप कर्नाटक का बेल्ट देख ले, गुजरात देखे, यूपी देखे, एक टाइम पे बंगाल में देखे, हर जगह कहीं ना कहीं एक कारोबारी सेक्शन मुसलमान। तो यहाँ पे जो कंपटीशन है इस वक्त बहुत ज्यादा बड़ा है। और अगर आप किसी को कहें आज यंग लोग को कि देखिए मुसलमान हमारे देश में सबसे गरीब है, वो कहेंगे क्या बात करते हैं, हमारे यहाँ पे तो आप देखिए मुसलमान गाड़ी खरीद रहे हैं, हम शादी नहीं कर पा रहे क्योंकि नौकरी नहीं है या कारोबार में पैसा नहीं है। हाँ ये लोग तो शादी कर रहे हैं, इसका तो ये है। तो एक आपने सुना होगा कि मुसलमानों के खिलाफ सोशल मीडिया पे कहा जाता है पंक्चर वाला। हम्म। क्यों कहा जाता है? क्योंकि कार मैकेनिक, टायर का काम, ये सारा लोहे का काम, ताले का काम, घर पेंट करने का काम, कहीं कहीं पे ड्राइवर या उबर चलाने का काम, इसमें मुसलमानों का प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है। तो इसमें जो कंपटीशन यंग लोगों को फेस करना पड़ रहा है सब तो इसमें ऑलरेडी एक सांप्रदायिक फीलिंग है नीचे से हाँ और ऊपर से। एक और कारण जो है सांप्रदायिक फीलिंग का जो है, और उसमें भी एक इकोनॉमिक रिलेशन आप सोच सकते हैं, और वो है कि जो हमारे देश में रूलिंग एक तरीके से एलीट 1990s के एंड तक था, उसको हम कह सकते हैं मैनेजरियल ब्यूरोक्रेटिक एलीट, जो कि देश को चलाते थे, ये सारे कांग्रेस के साथ। इन लोगों में एक था कि हम हाई कल्चर देखते हैं, हम बहुत अच्छे अच्छे पिक्चरें देखते हैं, हम बहुत अच्छा गाना सुनते हैं, शास्त्रीय संगीत सुनते हैं। हमने देखी है कि यहाँ पे पुराने जो साड़ियाँ हैं उनको रिवाइव कर दिया है। तो ये जो कल्चर था, और हम अंग्रेजी में बात करते हैं, हमारे बच्चे फॉरेन में पढ़ते हैं, हमें दुनिया में किस तरीके के अलग अलग चीज मिलते हैं उन सबके नाम पता है, वाइन कैसे पीते हैं, कितने टेम्परेचर में पीते हैं, वो हमें सब पता है। ठीक है, हाँ, और हम संस्कृत भी जानते हैं, हम जानते हैं मैक्स म्यूलर का। ये जो एलिट है इनके खिलाफ एक बहुत बड़ा एंगर, गुस्सा लोगों में है, और सेक्युलरिज्म को इनके साथ बहुत आसानी से जोड़ दिया गया। तो ये जो है आप कह सकते हैं इसमें भी एक इकोनॉमिक बेसिस है सांप्रदायिकता बढ़ने का।
अंतिम सवाल सर, कि 1990 में आर्थिक सुधार भी होते हैं और वहीं से मंडल कमंडल की राजनीति भी शुरू होती है और वहीं से एक ऐसा इंसान भी बनना शुरू होता है जो मतलब कि प्रेम सामुदायिकता को अलग रखता है और नफरत आदि के कारोबार पे ज्यादा वो आकर्षित होता है। तो ये जो दौर बदला है, इसमें आप सांप्रदायिकता को, बहुसंख्यकवाद की राजनीति को कैसे देखते हैं संक्षिप्त में?
तो थोड़ा सा तो हमने पहले आंसर दे दिया है, जैसे मैंने हाँ दे दिया है, लेकिन मैं एक और कहूँगा कि आप जब कहते हैं कि पहले प्रेम वगैरह था, ये सच नहीं है।
हम्म, बिल्कुल कर ले, हाँ। हम्म। हम्म।
ये सिर्फ जो हम पब्लिक में जो, जिसको पब्लिक डिस्कोर्स कहा जाता है या पब्लिक चर्चा में हम कहते थे सेक्युलरवाद, हम सब एक हैं, वो दूरदर्शन आप शायद पैदा नहीं हुए थे, दूरदर्शन पे बच्चों के गाने आते थे, चिड़िया एक दाना हम सब एक, ये सब टाइप के गाने आते थे।
चर्चा कहते हैं।
वो सरकारी एक आइडियोलॉजी था।
जो हम व्यापारी कास्ट और क्लास है हमारे देश में, शुरू से लेट नाइनटीन सेंचुरी से लेकर थ्रू आउट आप अक्षय मुकुल की किताब अगर पढ़े तो उसमें आप देखेंगे किस तरीके से व्यापारी क्लास किस तरीके से हिंदुत्व, जिसको आप हिंदुत्व उस टाइम शायद हम नहीं कहते थे, लेकिन जिसको आप हिंदू Communalism कह सकते हैं, उसके साथ एसोसिएटेड था। 1990s के बाद जितना व्यापारी क्लास जो है और अलग अलग जातियाँ व्यापारियों के जैसे पावर में आए, सत्ताधारी हुए हैं, उतना ज़्यादा उनके पास इकोनॉमिक पावर था, लेकिन सत्ता का पावर उनका 1990s के बाद आया है और मिड 2000 से बहुत ज़्यादा बढ़ा है। उतना ज़्यादा उनका पुराना जो आइडियोलॉजिकल बेस है वो सामने आया है, वो पब्लिक बेस हो गया है आइडियोलॉजिकल। ये नेशनलिज्म है, ये नेशनलिज्म जो पुराना नेशनलिज्म एलिट, जो मैनेजरियल एलिट का नेशनलिज्म था, वो नेशनलिज्म रिप्लेस होके ये वाला नेशनलिज्म। आप किसी को जिसको आप सांप्रदायिक कहते हैं उसको आप कहें कि आप सांप्रदायिक है, वो बोले बिल्कुल नहीं, मैं राष्ट्रवादी हूँ, नेशनलिस्ट फर्स्ट, इंडिया फर्स्ट। आप उनका ट्विटर हैंडल देखेंगे तो उसमें लिखा होता है, है ना, इंडिया फर्स्ट। वो आपको एंटी नेशनल कहते हैं, वो आपको एंटी हिंदू मतलब एंटी नेशनल, है ना। तो नेशनलिज्म को राष्ट्र, और वो मानते हैं कि आप आर्मी को कैसे सवाल पूछते हैं, आर्मी के खिलाफ आप कैसे भारत के बारे में कुछ बोल सकते हैं, आप सरकार के बारे में कैसे विरुद्ध कैसे बोल सकते हैं। ये राष्ट्र है हमारा, हमें एकजुट होके, तो ये जो आइडियोलॉजी है, ये आइडियोलॉजी पहले था, ये अब रूलिंग आइडियोलॉजी बन गया है। यही सबसे बड़ी बात।
मैं सांप्रदायिक नहीं हूँ, राष्ट्रवादी हूँ, यही ध्येय वाक्य आज का बन गया है। शुक्रिया। हमारी खबरों को पढ़ने के लिए आप हमारे Website पर जा सकते हैं, हमारे वीडियो को आप यूट्यूब चैनल से देख सकते हैं, फेसबुक पर जाकर के हमारे पेज को लाइक कर सकते हैं और ट्विटर पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।